फ्रेंड्स, ये देखिए टूटा हुआ टोकरी का स्टैंड है। तो ऊपर के दो टोकरी टूट गए हैं, नीचे का एक है। तो आज हम इसमें बहुत ही खूबसूरत फूल वाले पौधे लगाएँगे और इसको हरा भरा बनाएँगे फ्रेंड्स, बहुत ही खूबसूरत लगेगा। तो आज हम इसी पे काम करने वाले हैं। हेलो my dear friends, मैं बबली आप सभी का स्वागत करती हूँ अपनी बगिया में। तो फ्रेंड्स, आज हम कबाड़ से जुगाड़ लेके आए हैं। एक नज़र अपने बगिया के फूल दिखा देते हैं और इसमें देखिए मॉर्निंग ग्लोरी बहुत ही खूबसूरत खिल रहे हैं। उस टोकरी में फ्रेंड्स हम मॉर्निंग ग्लोरी का ही पौधा लगाएंगे। देखिए जो मैं उस टाइम बीज कुछ डाल दी थी, तो अभी देखिए पौधे सब जनरेट हो रहे हैं और भी हमारे पास बीज है, हम बीज को भी डालेंगे। और देखिए इसमें जो फूल मुरझा रहे हैं उसको मैं हटाती जा रही हूँ, क्योंकि फ्रेंड्स हमें अभी इससे बीज नहीं लेना है, इस पौधे को हमें घना करना है। बारिश के टाइम में ये बहुत अच्छे से फूल खिलते हैं और अक्टूबर नवंबर के टाइम में फ्रेंड्स ये सुबह सुबह ही खिल जाते हैं, नौ दस बजे तक खिले रहते हैं। अभी देखिए इसमें बहुत ही खूबसूरत फूल आ रहे हैं और जैसे ही पौधा फ्रेंड्स से थोड़ा बड़ा होता है इसमें फूल आना स्टार्ट हो जाता है। तो आज हम टोकरी में इसी पौधे को लगाने वाले हैं। काफ़ी पौधे इधर उधर उगाए हैं, तो उस सबको निकाल के मैं एक जगह इसमें लगा रही हूँ। तो देखिए ये टूटा हुआ रखा हुआ था, तो ये कबाड़े वाले को नहीं दे के मैं अपनी बगिया में प्रयोग कर रही हूँ। तो आज का टॉपिक आप सबको कैसा लगा कमेंट में बताना। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बेल आइकन के साथ सब्सक्राइब कर लेना। तो देखिए नीचे जाले पे मैं ये जो कपड़ा वाला थैला आता है इसे ही मोड़ के डाल रही हूँ। इससे क्या होगा कि पानी छन के निकल जाएगा, मिट्टी नहीं निकलेगा। तो फ्रेंड्स हम हर पॉट में ऐसे ही इसी को डालते हैं। तो इसमें देखिए मैं दो झोले को कट करके डाली हूँ, जिससे कि थोड़ा मोटा हो जाए और अच्छे से इसमें मिट्टी सेट हो जाए। तो चलिए हम मिट्टी भर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स मैं इसमें मिट्टी भर ली हूँ। उस दिन आज से आठ दस दिन पहले मिट्टी बनाई थी जो धूप लगा के रखी थी, तो वही मिट्टी मैं इसमें डाली हूँ और इस पौधे को मैं इसमें निकाल लेती हूँ। इसमें टिकोमा का पौधा है, देखिए अभी बिल्कुल सूखा हुआ लग रहा है, तो इसमें ग्रोथ नहीं है। इस पौधे को मुझे रिपोर्ट भी करना है, दो तीन साल से एक ही ग्रो बैग में लगा हुआ है। तो मैं सोच रही हूँ इस बार इसको रिपोर्ट कर दूँ, इसलिए मैं इसमें से निकाल रही हूँ। तो इसको मैं उसी में लगा दूँगी। तो फ्रेंड्स अभी बहुत ही अच्छा समय है बीज लगाने का, कटिंग लगाने का। तो मॉर्निंग होने का भी बीज मैं लगाऊंगी, तो इसको थोड़ा सा बीज अलग से मैं डाल दूंगी। तो फ्रेंड्स इसके बीज से ये बहुत ही जल्दी जनरेट हो जाते हैं और इसमें बहुत सारे बीज बनते रहते हैं। तो हमारे पास पिछले सीज़न में दो कलर का था, पर एक में ना बीज नहीं बना था फ्रेंड्स, एक में पिंक वाले में ही बीज बना था, एक नीले कलर में था उसमें बीज नहीं बना था, इसीलिए वो ख़त्म हो गया और पिंक वाला है। तो बीज से ये बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाते हैं। तो हम इस टाइम इसका बीज मंगा के भी लगा सकते हैं। आप ऑनलाइन या नर्सरी से भी बीस रुपये का पैकेट देता है, उसमें काफ़ी बीज रहता है, बीस बीज था। तो उसमें तो बहुत सारे कलर का दिया हुआ था, पर हमारे पास उतने पौधे नहीं हो पाए, दो ही पौधा तैयार हो पाया। तो उसमें दो कलर का था, पर बीज हमारे पास एक कलर का ही बचा हुआ है, तो हम उसे ही ग्रो करेंगे। तो अभी हम इसमें जो इधर उधर पौधे सब थे उसको लगा दी हूँ। जब ये भर जाएगा तो बहुत ही अच्छा लगेगा। तो हम नीचे पोर्चुलका के भी कटिंग लगा देंगे, जिससे कि ये बेल की तरह फैलता है, तो ये चारों तरफ हम इसको फैला देंगे या नीचे पोर्चुलका खिलेगा तो बहुत ही प्यारा लगेगा ये स्टैंड। तो फ्रेंड्स, आप सबको ये कैसा लगा कबाड़ का जुगाड़ वाला आइडिया हमारा, तो कमेंट में बताना। और फ्रेंड्स, अभी मैं इसको पेंट कर देती तो और भी अच्छा लगता, पर मैं इसको पेंट नहीं की हूँ क्योंकि इस टाइम गार्डन का बहुत ज़्यादा काम हो गया था। तो अभी मैं जल्दी जल्दी गार्डन का काम सब निपटा रही हूँ, क्योंकि बहुत सारे पौधे को अभी रिपोर्ट करना था, खाद अभी इस टाइम में परमानेंट पौधे को खाद देना भी रहता है, तो बहुत ज़्यादा काम हो जाता है। तो जो पोर्चुलका सब के लिए बोतल खाली करके रखी थी, अभी तक मैं उसको भी पेंट नहीं की हूँ। तो देखती हूँ अब धीरे धीरे जल्दी जल्दी से काम निपटा रही हूँ, क्योंकि धूप तेज़ हो जाता है तो फिर छत पे काम करने में नहीं होता है। तो देखिए मैं इसमें लगा के पानी दे दी हूँ और इसको मैं छाया में रखूँगी कम धूप वाले जगह में, जिसमें कि सुबह की हल्की सी धूप लग जाए। और जब इसके ग्रोथ दिखेगा तब हम इसको तेज़ धूप में रख देंगे। बहुत ही खूबसूरत फूल होते हैं मॉर्निंग ग्लोरी के, तो अभी आप इसको ज़रूर लगाइए। और ऐसे ऐसे चीज़ हमारे घर में निकलते हैं फ्रेंड्स, तो हम इसका प्रयोग करके अपने गार्डन को बहुत ही सुंदर बनाकर रख सकते हैं। बस थोड़ी सी मेहनत की ज़रूरत है। हम थोड़ी सी मेहनत करेंगे तो कबाड़ से ही हमारी बगिया में इतने सारे पॉट तैयार हो जाते हैं, क्योंकि हमारे बगिया में फ्रेंड्स बहुत सारे घर से ही निकले हुए पॉट हैं। तो फ्रेंड्स, आप सबको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट में बताना। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना। हमारे चैनल ND lovely garden को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो, अपना प्यार सपोर्ट दो, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करो। और फ्रेंड्स, आप सब अगर ये वीडियो इंस्टाग्राम, फेसबुक, मौज कहीं भी देख रहे हैं तो वहाँ पे भी मुझे फॉलो करना, वीडियो को लाइक शेयर देना। तो हम फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye friends.